कुछ बातों का ध्यान रखना होगा सभी राज तथा केंदर शासित प्रदेश अपने नोडल प्राधिकारी नियुक्त करेंगे जो ऐसे फसे हुए लोगों की आवाजाही के लिए स्टांडर्ड प्रोटोकॉल विक्सित करेंगे वे ऐसे स्ट्रांडर्ड व्यक्तियों का पंजीकरन भी करेंगे संबंधित राज्य आपस में सला मश्वरा करके सडक मार्ग से यात्रा पर परस पर सहमती बनाएंगे जाने वाले सभी लोगों की स्क्रीनिंग होगी और एस सिंप्रोमाटिक पाए जाने पर उन्हें जाने की अनुमती मिलेगी समुह में यात्रा के लिए बस का प्रयोग किया जाएगा बसों को सैनिटाइज किया जाएगा और बस में बैठते समय सोशल डिस्टंसिंग के नियम का सक्ती से पालन किया जाएगा ट्रांजिट रूट में आने वाले सभी राज्य इन लोगों की आवाजाही की अनुमती देंगे गंतव्य पर पहुचने के उपरांद स्थानिय स्वास्त अधिकारी इन लोगों का मेडिकल चेकप करेंगे यदि इन्हे संस्थागत क्वारंटाइन के आवशक्ता नहीं प्रतीत होती है तो 14 दिन के लिए होम क्वारंटाइन में रखेंगे नियमत रूप से इनका हेल्फ चेकप किया जाएगा और इनके स्वास्त पर नज़र रखी जाएगी यात्रियों को आरोग सेतु आप का उप्योग करने के लिए प्रोचसाहिप किया जाएगा सभी राज्यों को इन सभी निर्देशों का सक्त अनुपालन करना होगा इसके अलावा आज में आपके साथ हमारी दो इंटर मिनिस्टीरिल सेंट्रल टीम्स जो हैदराबाद और चिन्नेई गई है उनका भी फीडबैक शेर करूँगी हाइदराबाद हमारी जो आएंसीटी गई है उन्होंने अस्पतालों का सेंट्रल ड्रग स्टोर, शेल्टर होम्स, मंडी इत्यादी का दोरा किया उन्होंने पाया कि राज्य के पास पर्याप मात्रा में टेस्ट किट्स, पीपीए किट्स, इत्यादी उपलब्ध हैं राज्य सरकार एक end-to-end IT डाशबॉड यूज़ कर मरीजों की टेस्टिंग से डिस्चार्ज तक ट्राकिंग कर रही है उन्होंने गांधी अस्पताल भी विजट किया जो COVID-19 के लिए स्टेट नोडल सेंटर है और यहां टीम ने पाया कि इलाज और डिस्चार्ज के सभी प्रोटोकॉल्स का अनुपालन किया जा रहा है इस अस्पताल में प्रदेश के 93 प्रतिशत से जादा केसिस का इलाज किया गया है और यहां पे 300 टेस्ट प्रति दिन करने वाली लाबरेटरी भी है इलाज होने के बाद अस्पताल की गाड़ी पेशन्ट को घर तक छोड़ती है और मोबाइल संदेश द्वारा भी 14 दिन होम कॉरिंटाइन की सूचना देती है अस्पताल में भरती मरीजों को फ्री वाइफाई इत्यादी की भी सुविधा दी गई है टीम ने किंग कोटी जिला अस्पताल का भी दौरा किया वहाँ भी सभी प्रोटोकॉल्स का अनुपालन हो रहा था और सैंपल कलेक्शन की सुविधा भी थी टीम ने वहाँ सज़ाव दिया कि अस्पताल में डौनिंग और डौफिंग एरियास को दूर दूर होना चाहिए कर्मचारियों और मरीजों के लिए अलग-अलग कॉरिडॉर होने चाहिए कुछ वाडों में अटाच सौशाले नहीं थे टीम ने सलहा दी कि इन वाडों में मरीजों को भरती ना करें जिससे कि सब लोग कॉमन कॉरिडॉर में एकत्र ना हो टीम ने हुमायू नगर का कंटेन्मेंट जोन भी विजिट किया जिसको बैरिकेड किया गया है हाउस तू हाउस सर्विलेंस वहाँ चल रही है आवश्यक समान और सेवाए निगम द्वारा डॉर स्टेप पर उपलप्त कराई जा रही है जिसके लिए निगम स्टाफ और कंटेन्मेंट जोन के निवासियों का एक वाटसाप ग्रूप भी बनाया गया है कुछ हिस्सों में पुलिस द्वारा ड्रोन की मदद से निगरानी भी की जा रही है टीम ने कारिंटाइन सेंटर भी विजट किया और वहां की स्स्थिती संतोष जनत पाई आयम सी टी ने सेंटरल ड्रग स्टोर का स्टॉक मॉनिटरिंग सिस्टम भी देखा जिसके द्वारा 44 डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स और सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में दवाईयों के स्टॉक की रियल टाइम मॉनिटरिंग की जा रही है। टीम ने एक शेटो होम का भी मुआइना किया। यहां सरकार द्वारा भोजन और अन्य देनिक उप्योग की वस्तुए प्रदान की जा रही है। माई जी एच एमसी आप के द्वारा वे फूट क्योस की भी जानकारी पा सकते हैं। इसके अलावा मुनिस्पल कॉर्पोरेशन ने मुबाइल कैंटीन का बंदोबस्त किया है। जो ओल्डेज होम, नाइट शेल्टर्स, और्फनेज़, ट्रांसजेंडर्स को भी भोजन की सुविधा उपलप्त करा रही है। टीम ने अधिकांच स्थानों पर लॉकडाउन का अनुपालन सफल पाया और इसमें कम्यूनिटी लीडर्स का भी योगदान रहा है। टीम ने ये भी पाया कि सोशल डिस्टंसी का अधिकांच तह पालन किया जा रहा है। परन्तु कुछ निर्मान साइट पर उन्होंने श्रमिको को बिना मास्क के पाया। टीम ने संबंदित अधिकारियों को ध्यान रखने के लिए सुझाब दिया। और श्रमिको का नियमत मेडिकल चेकप कराने के लिए कहा। अब मैं थोड़ा सा IMCT चन्नाई का भी फीडबैक दूँगी। IMCT चन्नाई ने कंट्रोल रूम्स, विभिन विभागो के हेल्प लाइन, कॉल सेंटर फसिलिटीज, कंटेन्मेंट जोन्स, क्वारंटाइन सेंटर, कोविड और गैर कोविड अस्पताल, PTS शॉप्स, बैंक, मेडिकल शॉप्स, चिल्रेन होम, ओल्ड एज होम्स, फिशर्म संकर्मित मरीजों में से 1168 यानि की 57 प्रतिशत लोग ठीक हो गए है, प्रवासी श्रमिकों के लिए रिलीफ कैंप्स में उन्होंने पाया कि विवस्था अच्छी है और श्रमिक सुविधाओं से संतुष्ट है, टीवी, मेडिकल चेक अप और कांसलिंग की सुविधा भी उपलब्ध है, लोगडाउन के दौरान लोगों के लिए कैंटीन द्वारा भी दिन में तीन बार भोजन की विवस्था की जा रही है, लोगों को वित्तिय, सहायता, मुफ्त राशन तथा सब्सिडाइस रेट पर आवश्यक खादय पदार्थों के किट भी दिये जा रहे ह वहाँ पर मुबाइल सांपल कलेक्शन वैंस का प्रयोग हो रहा है, जिससे लोगों की आवाजाही कम होती है या संक्रमन कम फैलने में सहायक होता है टेस्स रिपोर्ट्स 24 घंटे में उपलग्त करा दी जाती है जो उन्होंने प्रशंसनिया पाया COVID टेली कांसलिंग सेंटर और कंटार्ट ट्रेसिंग सेंटर भी प्रभावी ढंग से काम कर रहे हैं COVID हॉस्पिटल में डॉक्टर्स मरीजों के साथ विडियो कॉंफरेंस द्वारा भी बात चीत करते हैं राजे सरकार ने घरेलू हिंसा के विरुद भी उलेखनिय कदम उठाया है पुलिस रिकॉर्ड में उपलब जानकारी के अनुसार पुलिस विमिन पुलिस कॉंस्टिबल्स महिला पुलिस कॉंस्टिबल्स प्रो एक्टिवली उन घरों पर जाती हैं जहां डोमेस्टिक वाइलन्स की आशंका है जिससे की इसको प्रिवेंट किया जा सके अपने अनुभवों के आधार पर आयम सीटी ने राजे सरकार को कुछ सुझाओ भी दिये हैं जैसे की भीड़ भाड इलाकों में, सलम्स में, बैंक की शाखाओं पर सोशल डिस्टिंसिंग के अनुपालन के लिए और पुकता कदम उठाएं मच्छुआरों के गाउं में भी कोविड नाइन्टीन संबंधी जागरूपता बढ़ाने की अतियाव शक्ता है अस्पतालों में जो रिष्टेदार प्रतीशा कर रहे हैं या लिफ्ट का इस्तमाल कर रहे हैं उन में सोशल डिस्टिंसिंग का अनुपालन भी जरूरी है हेल्थ केर वरकर्स में पी-पी-ई का इस्तमाल बढ़ाना होगा ट्रक ड्राइवर्स की भी स्क्रीनिंग करने के लिए उन्होंने राज्य सरकार को सुझाव दिया हमारी आशा है कि केंद्रो और राज्य सरकार के एक जो प्रयास से कोविड-19 के नियंतरण में हम सफल होंगे धन्यवाद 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 पिछले 24 धंटों में देश में 1718 नए केसे दाये हैं जिससे की देश में रिपोर्ट हुए टोटल केसिव की संख्या अब बढ़कर 33,050 केसे हो चुकी है अगर हम देखें जो हमारे पास अभी एक्टिव मेडिकल सुपररिजन के केसे हैं तो वह संख्या 23,651 है पिछले 24 धंटे में 630 पेशेंट वो क्योर भी हो गये हैं जिससे की हमारे टोटल क्योर पेशेंट की संख्या बढ़कर अब 8,324 हो चुकी है इस तरह के से अगर हम देखें तो हम पाते की हमारे देश में टोटल रिकवरी रेट प्रेजनली 25.19% है रिकवरी रेट के अंदर हम एक प्रोग्रेसिव ट्रेंड अब्ज़र्व कर रहे हैं जैसे की आप लोग को इससे पहले भी बताया है कि 14 दिन पहले का अगर रिकवरी रेट देखें तो वह 13.06% था जो की अब बढ़कर 25% के ऊपर पहुँच गया है यह एक बहुत ही positive sign है इसके साथ ही हम लोगों ने अगर reported death cases की analysis करें तो पाया कि हमारे देश में case fatality करीब 3.2% note की गई है जिसमें से 65% male और 35% female patients थे अगर हम mortality का age distribution भी देखें तो पाते हैं कि less than 45 years age group में 14% case fatality has been noted 45-60 years age group में 34.8% case fatality has been noted और 60 years के अबव age group में 51.2% case fatality has been noted उसमें भी अगर हम देखें कि 60 plus age group को अगर हम दो भागों में divide करें तो 60-75% में 42% case fatality has been noted और अबव 75 years में भी हमारे पास 9.2% cases में case fatality note की गई है इसके साथ ही 78% cases में जो deaths report हुई हैं उनमें co-morbidities भी पाई गई हैं यह हम आप लोग की जश्टिम इसलिए लाना चाहते हैं कि COVID-19 के संबन में बोथ elderly age और co-morbidities risk factors के रूप में पाई गए हैं अगर हम देखें तो देश का doubling rate जो की lockdown से पहले 3.4 पर था वे प्रोग्रेसिली बढ़कर अब 11 दिन हो गया है और कई states उस सम्मन में अच्छा perform कर रही हैं जैसे कि अगर हम देखें कि जो state देश के doubling rate से better perform कर रही है यानि कि वहाँ पर cases की doubling 11 दिन से भी जादा हो रही है 11 से 20 दिन के बीच में देखें तो हम देखते हैं कि दिल्ली में, उत्तर प्रदेश में, जम्मू काश्मीर में, उरीशा, राजिस्थान, तमिलाडू, पंजाब इन states में doubling rate 11 से 20 दिन के बीच में पाया गया है साथ ही 20 से 40 दिन का doubling rate करनाटका, लद्दाख, हर्याना, उत्तरगंड और केरला में देखा गया है इसके साथ ही कुछ states में अबब 40 डेस का भी doubling rate नोट किया गया है वह हैं आसाम, तिलंगाना, चर्थिजगर और हिमाचल प्रदेश यहां यह बात मुख्य है कि हमें समझना चाहिए कि overall state का doubling rate अच्छा होते हुए भी हो सकता है कि उस state के कुछ जिलों में cases का doubling rate हाई हो तो इसके लिए जरूरी है कि हम लोग यह observe करें, यह ensure करें कि हमारा जहां एक overall देश का doubling rate बढ़े यानि कि कम दिनों में, ज्यादा दिनों में cases का doubling हो उसे साथ से हम अपने identified hot spots में concentrated way में काम करें ताकि हम overall disease को इस देश में control कर सकें इसके साथ ही स्वास्थे मंतराली की तरफ से हमने सब state से फिर से discuss किया उनको request किया है कि COVID-19 के cases को manage करते समय हम ये भी ensure करें कि non-COVID related essential services सभी लोग गो provide की जाती रहें non-COVID essential services से संभन में already 20 अप्रेल को एक detailed guideline जारी की गई थी जिसके तहत हमने कहा था कि रहे maternal child health services हो immunization services हो, communicable disease जैसे tuberculosis, leprosy, vector bond diseases जैसे dengue या साथ ही non-communicable disease जैसे cancer, dialysis ऐसी जो भी diseases हो उनकी services भी regularly लोगों को provide की करती रहने चाहिए ministry ने dialysis के लिए एक standard operating protocol भी 7 अप्रेल को जारी किया था साथ ही 9 अप्रेल को blood donation और transfusions related services के लिए भी detailed guidelines जारी की थी मानिये स्वास्ते मंत्री जी ने भी सभी राजों के स्वास्ते मंत्री को लिख कर कहा था कि थैलिसीमिया, हेमोफीलिया या सिकल सेल अनीमिय जैसे blood disorders है उनके लोगों को क्योंकि regular blood transfusion की जरुष है तो ये ensure किया जाए कि उनको proper और uninterrupted way में blood transfusion services मिलती रहें राजे में ये भी कहा गया है कि private शेत्र के कहीं अस्पताल अपने regular patients को dialysis, blood transfusion, chemotherapy और institutional delivery जैसी critical services को देने में किसी कारणवश, भै की वज़े से या lack of understanding की वज़े से कभी-कभी संकोच कर रहे हैं वैं इस डर से अपने hospital और clinics को भी बंद करकर रखे हुए हैं उन इस थानों पर कहीं जगह पर ये देखा गया है कि वैं service provide करने से पहले testing के लिए भी insist कर रहे हैं इस विशे में ये highlight किया जाता है कि जिन भी critical services की देश में आवश्यक्ता है सबी health facilities, विशेश कर private sector ये functional बनी रहें और किसी भी patient को किसी भी तरह की कटनाई का सामना ना करना पड़े ग्रह मंतराले ने 15 अप्रेल के अपने आदेश में भी ये specifically highlight किया था कि lockdown की अवधी में सारी health services functional रहें COVID-19 testing के संधर में ये highlight करना बहुत आवश्यक है कि कोई भी health facility जो भी किसी को test prescribe करे वे protocol के हिसाब से होना चाहिए उसके अनुसार होना चाहिए हमें additional testing prescribe करकर किसी को service refuse नहीं करनी है साथ ही हमें ये ensure करना है कि personal protection equipment और उसके साथ ही infection prevention और control से related सभी guidelines बोथ government और private sector में सब तरीके से follow की जाएं health ministry ने 20 सपरेल को non-covid facilities में non-covid health facilities में अगर कोई COVID-19 का patient confront पता लगे तो उसको कैसे manage करने उससे संबंदित भी detailed decision जारी किये थे जिनके तहर disinfection के बाद ऐसी health facilities में services continue की जा सकती है इन guidelines को true letter और spirit में implement करना बहुत जरूरी है ताकि हमारी health facilities prolonged समय के लिए बनना रहें और साथ ही profile access system झाल प्रड़ कि आर सकता है झाल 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 सबस्सक्वाइब झाल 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 झाल